हेलो एवरीवन, आज है 21 सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Indiabulls Housing Finance के बारे में। एक सौ चौबीस रुपए का शेयर है, चार प्रतिशत की यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिली ज़रूर है। और देखा जाए तो Indiabulls Housing Finance एक वक्त का बहुत ही शानदार खिलाड़ी हुआ करता था, बहुत ही बेहतरीन कंपनी ये मानी जाती थी, लेकिन उसके बाद अगर आप देखो तो लगातार टूटता ही गया। कई सारे भैया घोटाले सामने आए और इनके जो प्रमोटर्स हैं उनको जेल तक जाना पड़ गया और देखा जाए तो अभी भी शेयर उससे बाहर नहीं निकल पाया है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Indiabulls Housing Finance अब एक सौ चौबीस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो खरीदारी के मौके बन भी रहे हैं कि नहीं, या फिर ये और नीचे टूट सकता है। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Indiabulls Housing Finance एक सौ चौबीस रुपये का शेयर और एक महीने में देखा जाए तो ढाई परसेंट की गिरावट, एक सौ सत्ताईस रुपये से तेजी पकड़ना शुरू किया तो एक सौ चालीस रुपये तक पहुंचा, लेकिन उसके बाद टूट ही रहा है। लेकिन एक साल में देखोगे तो गिरावट और भी ज़्यादा बढ़ी है, तैंतालीस चौवालीस परसेंट की गिरावट है। ढाई सौ रुपये से भी ऊपर शेयर ट्रेड करा था, दो सौ पैंसठ के करीब था और टूट के नीचे की तरफ भी गिरा। बी-, बीच बीच में अगर तेजी भी आई तो वापस ये टूट के नीचे की तरफ ही आया। नब्बे के आसपास एक सपोर्ट नजर आया, क्योंकि कोविड के वक्त भी अगर हम देखें तो वो नब्बे तक ही गया था, वहां से बाउंस बैक आया था, दोबारा बाउंस बैक इसने दिखा दी, लेकिन अब वापस ये टूटेगा जरूर नीचे। यहाँ पर आप देखोगे मैक्सिमम चार्ट अगर मैं देखूँ तो कोविड के वक्त भी ये नब्बे तक गया था, वहां से बाउंस बैक दिखाया था, लेकिन वापस टूटना शुरू हुआ, नब्बे तक दोबारा पहुंचा, वापस बाउंस बैक की कोशिश कर रहा है। एक बहुत बड़ी तेजी देखी, अच्छी कंपनी थी ये, लेकिन डेफिनेटली हम सब जानते हैं कि गिरावट बहुत बड़ी आई, कई घोटाले सामने आए और हालत बद से बदतर हो गई। Indiabulls Housing Finance हाल फिलहाल में अगर आप देखोगे तो एक हज़ार करोड़ के आसपास की फंडरेजिंग करने का प्लान कर रही है और डेफिनेटली कंपनी आने वाले दौर में ये फंडरेजिंग कर भी लेगी। और यहाँ पर अगर आप देखें की कोशिश करें, एक और बड़ी खबर वो ये है कि जो होम लोन्स है वो महंगी हो सकती है अक्टूबर से ही। रीज़न भी है कि देखो भैया खुद आरबीआई ही इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहा है, जो महंगाई है उसको काबू में रखने के लिए, और ऐसे में देखा जाए तो जो बड़े-बड़े लेंडर्स होंगे वो भी अपना रेट बढ़ाएंगे भी। और Indiabulls Housing Finance अगर आप देखोगे तो कितना बढ़ने वाला है, तो लोन रेट जो है वो दस बेसिस पॉइंट तक बढ़ सकते हैं, ये डिसाइड किया है। The update reference rate will apply to new clients and take effect for current borrowers as October payment cycle. October payment cycle से ये भैया इफेक्ट जो है वो लग जाएगी। यहां पर आप देखें तो according to the business, borrowers and co-borrowers with loan up to thirty-five lakhs will start paying interest rate of eight point seven zero percent. ठीक है, प्रायर टू this अगर आप देखो तो has raised loan interest twenty-five basis point already बढ़ाए थे इन्होंने, ठीक है, that came in effect of new client from first August. First अगस्त से ही ऑलरेडी इन्होंने जो रेट था वो बढ़ाया था 25 बेसिस पॉइंट का, और एग्जिस्टिंग कस्टमर के लिए वो 5 अगस्त से था, लेकिन अब दोबारा बढ़ने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं Indiabulls Housing Finance कह सकते हैं कि जो रेट, रेट है वो बढ़ा रहे हैं, और आने वाले दौर में क्या होगा ये अभी के लिए कहना मुश्किल है। लेकिन Indiabulls Housing Finance मैंने पहले भी मना किया था कि मैं यहाँ पर बाइंग नहीं करूँगा, मेरा अभी भी वही स्टैंड है। मुझे लगता है कि ये दोबारा टूटेगा ज़रूर। मिड कैप शेयर ज़रूर है, 6000 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स पर अगर हम नज़र करेंगे तो वॉल्यूम 2 करोड़ के आसपास देखने को मिल रहे हैं ज़रूर। और तो और कंपनी की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम मुझे नज़र आ रही है वो है इनके रेवेन्यू। कंपनी के रेवेन्यू लगातार कम होते जा रहे हैं। जून क्वार्टर में 2075 करोड़ का इनका रेवेन्यू था, जो देखा जाए तो पिछले साल और पिछले क्वार्टर दोनों के मुकाबले कम है। और उसके अलावा देखोगे तो भैया बड़े-बड़े लोग सिर्फ बिकवाली ही कर रहे हैं, प्रमोटर तो बेच ही रहे। और जब हमको पता है कि देखो प्रमोटर ने जब 12% की होल्डिंग एक झटके में जब बेची थी ना, तब ये आर्गुमेंट दिया जा रहा था कि भैया ब्लैक रॉक जैसा बड़ा ग्रुप आ रहा है और भी बड़े एफ I खरीदारी कर रहे हैं। लेकिन जब डेटा सामने आया तब मैंने कहा था कि देखो भैया ब्लैक रॉक ने जितनी खरीदारी नहीं करी उससे ज़्यादा प्रमोटर ने बिकवाली करी है। एंड ऑफ द डे सिर्फ और सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर्स ही खरीद रहे हैं यहाँ पर, और बड़े बड़े एफ I भी बेच रहे हैं। यहाँ पर म्यूचुअल फंड जो बड़ी क्वांटिटी में थे पहले 4.23% की होल्डिंग थी, वो 1% से भी कम पर आ गए हैं। खरीद कौन रहा है? रिटेल इन्वेस्टर खरीद रहा है यहाँ पर। एफ I भी लगातार हर क्वार्टर में बेच ही रहे हैं, अगर आपको पता हो तो हर क्वार्टर में एफ I बेच रहा है। प्रमोटर भी धीरे धीरे ही सही, लेकिन भैया अपनी होल्डिंग को निकाल रहे हैं यहाँ से। यहाँ पर डिविडेंड इन्होंने 2021 में पे किया था मई महीने में, उसके बाद कोई डिविडेंड पे नहीं किया है। यहाँ पर अगर Indiabulls Housing Finance पर नजर करने की कोशिश करें तो 100% लोग कह रहे हैं according to money control user खरीदो। मेरी बाइंग रिकमेंडेशन पहली चीज नहीं है यहाँ पर। इतना ही नहीं, रीजन अगर आप देखोगे तो रीजन मेरा सिंपल है कि भैया इनके जो रेवेन्यू है वो लगातार कम होते जा रहे हैं। 17,000 करोड़ के रेवेन्यू 9,000 करोड़ से भी कम हो चुके हैं अभी के वक्त में, और ये कम होते ही जा रहे हैं। प्रॉफिट भी अगर आप देखो तो वो भी कम होते जा रहे हैं, लगातार कम होते जा रहे हैं प्रॉफिट यहाँ पर। तो प्रॉब्लम तो है कंपनी में, आप उसको अवॉइड नहीं कर सकते। और उससे बड़ी प्रॉब्लम यह कि प्रमोटर लगातार बेच रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देखो तो डेफिनेटली करंट प्राइस कम है, काफ़ी लोगों को ललचाएगा भी है, 5 का पी है और सेक्टर पी 21-22 का है, और 33% एनालिस्ट ही यहाँ पर बाइंग की बात कर रहे हैं। यहाँ पर आप होल्डिंग पर नजर करें एक बार तो पता चलेगा कि भैया क्या गेम हो रहा है। सितंबर से मैं कंपेयर करूं, एक 21.69% की होल्डिंग प्रमोटर के पास थी, आज घट के हो चुकी है 9.59।
म्यूचुअल फंड्स जो 2.44% की होल्डिंग लेकर बैठे थे वो भी बेच रहे हैं। डोमेस्टिक 9.94% उन्होंने भी बिकवाली करी है 8.82। एफ जिसका भैया हमको सपना दिखाया गया था कि ब्लैक रॉक जैसा ग्रुप खरीदा है, 27% की होल्डिंग वो भी घटकर आ चुकी है 25। तो खरीदा सिर्फ एक ही लोगों ने है, वो है रिटेल इन्वेस्टर्स। 23% की होल्डिंग थी उनकी, वो बढ़ के हो चुके हैं 38%। 15% की होल्डिंग जो है वो सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर्स ने खरीदी है, सबने बेचा और रिटेल वालों ने खरीद लिया। और यही वजह है कि मैं कब से यहां पर यही कह रहा हूं कि मत खरीदना इसको, मत खरीदना अभी के लिए। 124 का जरूर है, 115 पे जाएगा, 110 पे जाएगा, फिर 100 पे भी जाएगा, फिर हो सकता है कि वहां से दोबारा एक सपोर्ट नजर आ जाए, वापस भागना शुरू कर दे, वापस 120 125 पे आ जाए, वापस टूटे, वापस भागे। लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए मुझे अभी यहाँ पर उतना बड़ा फ्यूचर नहीं दिख रहा है। रीजन यह है कि देखो, पहली चीज तो ये कि बैंक से ना धीरे धीरे ना भैया बैंक लोन जो है वो मिलना थोड़ा आसान हो जाएगा आपसे। लोग एनबीएफसी के पास क्यों जाते हैं? क्योंकि भैया बैंक से उनको मिलता नहीं है ज़्यादातर, ठीक है। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि इस सेक्टर में कंपटीशन जो है वो अच्छी भी है, बेहतर भी है, ज़्यादा भी है। चाहे बजाज फाइनेंस की बात करें, बजाज फिनसर्व वगैरह की बात करें, एल एन टी की बात करें, आप मनापुरम की बात करें, मुथूट की बात करें, भैया बहुत सारी कंपनी है यहाँ पर इनको कंपटीशन देने के लिए। और Indiabulls Housing Finance कैश से जूझ भी रही है, कंपनी कोशिश भी कर रही है फंड रेजिंग को लेकर, क्या होगा आने वाले दिनों में कहना मुश्किल है। बीच में राकेश जी ने खरीदारी भी करी थी, लेकिन अगले ही क्वार्टर में उन्होंने आधी होल्डिंग बेच भी दी थी। तो यही कहूंगा कि देखो भैया बीच बीच में गेम होते रहेंगे, ठीक है। 100 से 120 30 पे जाएगा कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन वापस नीचे पटकेगा भी जरूर ये नीचे। तो खरीदारी करने की जरूरत अभी नहीं है यहाँ पर, बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब करें। और Indiabulls Housing Finance के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.